नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel Trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपने क्वार्टर वन रिजल्ट की सीरीज चल रही है तो उसके अंदर आज एफएसएल का क्वार्टर वन का रिजल्ट आज ही है। अब रिजल्ट कैसा है और आगे trading सेशन कैसे रहने वाला है उसके बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए FSL first source solution limited के बारे में बात करते हैं तो बेसिकली कंपनी IT sector की कंपनी काम करती है, बायोमेट्रिक, क्लाउड सर्विसिंग और सॉफ्टवेयर, इन चीज़ों के अंदर कंपनी काम करती है। ज़्यादा आपको वर्किंग इनका एक्सप्लेन करने की जरूरत तो है नहीं है। तो चलिए समझते हैं इसका क्वार्टर वन का रिजल्ट कैसा रहा, आगे trading सेशन कैसा रहना उसके बारे में बात करते हैं। तो बेसिकली आज ही इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट तीन जुलाई को, बट अभी रात के ग्यारह बजे एक बज के बारह मिनट हो रहे हैं, तो चार जुलाई लग चुका है। तो बेसिकली हम बात कर रहे हैं, देखेंगे आज इसका थर्ड अगस्त 2022 आज के दिन इसका क्वार्टर वन का रिजल्ट आया है। तो देखिए इनका रिजल्ट आया था दिन में बारह बज के पचास मिनट पर आउटकम निकला, यानी कि एक बजे तक पूरा अपडेट निकल के आ चुका है। तो इसमें किसी तरह की कोई डिविडेंड डील तो देखने को नहीं मिली है। तो अब इसके अंदर जो इनकी अर्निंग्स आई हैं वो करोड़ में आई है। इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके समझते हैं कैसा रहा इसका क्वार्टर वन का रिजल्ट। तो फर्स्ट सोर्स सॉल्यूशन लिमिटेड हमने इसे समय समय पर इसे कवर भी किया है और समय समय पर हमने इसमें अपने कॉल के साथ अपना प्रॉफिट बुक भी किया है। देखिए फर्स्ट और F S L B S C N S C दोनों पर रजिस्टर्ड है कंपनी। तो आज की डेट में इसका मार्केट कैप जो है वो है सात हज़ार दो सौ उनचास करोड़ रुपये का। stock पी चल रहा है इसका चौदह पॉइंट नौ का। stock आर ओ सी इसका चल रहा है सोलह पॉइंट सिक्स परसेंट का। बुक वैल्यू इसकी तिरालीस रुपये चार पैसे के। रिटर्न ऑफ इक्विटी अभी तक कंपनी ने दिया है अट्ठारह पॉइंट तीन परसेंट के हिसाब से। डिविडेंड कंपनी ने अभी तक दिया three point thirty eight percent के हिसाब से। फेस वैल्यू इसका दस रुपये का है। अब देखिए इसका जो कंपनी जो stock कंपनी का जो डिविडेंड पे आउट है अभी तक 3.38% आया और कंपनी ने हेल्दी डिविडेंड पे आउट रखा है, यानी कि आप देख सकते हैं 51.40% के हिसाब से। तो हम हम बात करें इसका क्वार्टर वन रिजल्ट की, तो जून क्वार्टर की तो देखेंगे जून 2022, तो इस क्वार्टर में टोटल सेल हुई है एक हज़ार चार सौ बहत्तर करोड़ रुपए की और ऑपरेशन प्रॉफिट निकला है एक सौ इक्यासी करोड़ रुपए का, नेट प्रॉफिट निकला है पचासी करोड़ रुपए का, अर्निंग पर शेयर निकल के आया वन पॉइंट ट्वेंटी टू का। अब लास्ट क्वार्टर से कंपेयर करें तो मार्च 2022, तो लास्ट क्वार्टर सेल थी एक हज़ार पाँच सौ चौवालीस करोड़, वो बढ़ घटके हुई है एक हज़ार चार सौ बहत्तर करोड़। ऑपरेशन प्रॉफिट भी 245 से घटके सीधा एक सौ इक्यासी हुआ है, नेट प्रॉफिट भी 132 से घटके सीधा पिचासी हुआ है और अर्निंग पर शेयर भी वन पॉइंट नब्बे से घटके वन पॉइंट बाईस हुआ है। तो आप देखेंगे ये 10 से 10 से 15 परसेंट का डाउनफॉल देखने को मिला हमें, चाहे सेल ले लीजिए, चाहे operation profit, net profit, earning per share की बात करें तो क्वार्टर क्वार्टर वाइज जो रिजल्ट है वो 10 से 15 परसेंट का डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। अब बात करते हैं जून क्वार्टर के, जून 2021, तो लास्ट अब सॉरी अब बात करते हैं लास्ट ईयर की, तो जून 2021, तो लास्ट ईयर सेल थी एक हज़ार चार सौ पिचासी करोड़, वो घट के हुई एक हज़ार चार।
बहत्तर करोड़ रुपए की। ऑपरेशन प्रॉफिट 238 करोड़ से घट के सीधा एक सौ इक्यासी करोड़ हुआ है। नेट प्रॉफिट 135 से घट के सीधा पिचासी करोड़ हुआ है। अर्निंग पर शेयर भी वन पॉइंट तिरानवे से घट के वन पॉइंट ट्वेंटी टू हुआ है। देखेंगे सेल के अंदर जो घटत देखने को मिली है पाँच परसेंट घटत देखने को मिली है, वही ऑपरेशन प्रॉफिट के अंदर तीस परसेंट घटत देखने को मिली है। ये रिवाई अर्निंग पर शेयर के अंदर भी घटत देखने को मिल रही है हमारे को तीस परसेंट की। तो आप एक चीज़ समझिए, जो ईयर ईयर और क्वार्टर क्वार्टर वाइज सेल में तो डाउनफॉल है, साथ ही earning per operation profit, net profit, earning per share के अंदर भी घटत देखने को मिली है। तो यानी कंपनी के परफॉर्मेंस में थोड़ा बहुत डाउनफॉल देखने को मिला है। तो रिजल्ट ख़राब है बट ज़्यादा ख़राब नहीं है, थोड़ा बहुत ही ख़राब है। तो इसको बट अभी के हाल ही फिलहाल के हिसाब से ख़राब ही बोलेंगे। तो अब इसके पहले शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं। तो देखेंगे अभी इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न अपडेट नहीं हुई है। तो देखिए रिजल्ट तो इसका ख़राब बोलेंगे, ठीक है, रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा और अनुमान के अकॉर्डिंग भी अच्छी नहीं आया रिजल्ट। तो इसके चलते देखेंगे अब रिजल्ट आने के बाद शेयर के अंदर कैसा मूवमेंट था वो समझते हैं, फिर आगे का चार्ट पर समझेंगे कैसा रहा इसका आगे trading सेशन कैसा होगा वो समझेंगे। देखिए रिजल्ट आने के बाद शेयर ने टू पॉइंट साठ परसेंट की गिरावट लगा के बंद हुआ, देख सकते हैं टू पॉइंट साठ परसेंट गिरावट लगा के बंद हुआ। ओपन होता है एक सौ छः रुपये पैंतालीस पैसे पे, हाई मारा इसने एक सौ सात रुपये साठ पैसे का, लो मारा इसने एक सौ दो रुपये पैंतालीस पैसे का, फिफ्टी टू हाई है इसका दो सौ बाईस रुपये सत्तर पैसे का, फिफ्टी टू लो है इसका तिरानवे रुपये का। पाँच दिन के अंदर तो इसने साढ़े छः परसेंट की गिरावट दिखा चुका है। वन मंथ के अंदर वन पॉइंट ट्वेंटी थ्री परसेंट की गिरावट तेजी दिखा चुका है। सिक्स मंथ के अंदर साढ़े बत्तीस परसेंट गिर चुका है, यानी काफ़ी अच्छी गिरावट दिखा चुका है लास्ट छः महीने के अंदर, और ईयर टू डेट के अंदर भी पैंतालीस परसेंट की गिरावट दिखा चुका है। यानी शेयर ने काफ़ी अच्छा अप ट्रेंड के बाद डाउन ट्रेंड काफ़ी अच्छा रहा और नियर ट्रेंड चल रहा है शेयर अपने फिफ्टी टू लो के आसपास। अब इसके अंदर करना है कि आपको देखिए शेयर अभी भी चार्ट पे चलते तो शेयर के अंदर देखिए मैंने डेली चार्ट ओपन करा, शेयर अपने हंड्रेड डेज टू हंड्रेड और वन फिफ्टी एम ए के ट्रेड नीचे ट्रेड कर रहा है। अब शेयर जल्दी इसके अंदर आप देख सकते हैं लगातार तीन दिन से शेयर के अंदर अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली है और आज भी अच्छी खासी रिजल्ट आने के बाद अच्छी खासी इसमें गिरावट देखने को मिली है। और वॉल्यूम बार भी देखेंगे आप अच्छे खासा वॉल्यूम बार इसमें देखने को मिल रहा है गिरावट की तरफ, यानी सेलिंग प्रेशर इसमें तेज देखने को मिला है। और आरएसआई भी आप देखेंगे हमारा फोर्टी थ्री के डाउन जाने को तैयार बैठा है, यानी कि इसमें गिरावट और होगी। अब देखिए रिजल्ट तो आया इसका ख़राब, रिजल्ट अच्छा नहीं आया। तो देखिए यहाँ पे जो इसका सपोर्ट लगा है फिफ्टी टू लो का, तो देखिए जैसे ही वो ब्रेक करता तो जल्दी आपको पिचासी से लेकर नब्बे के बीच में आएगा, जब आज आप इसमें फ्रेश एंट्री कर सकते हैं। अभी के लिए इसे अवॉइड करिए, आपके पास छोटा मोटा लॉसेस निकल जाइए। ये जल्दी अपना 52 लो ब्रेक करेगा और पिचासी से नब्बे के बीच में आएगा, यानी पिचासी से अस्सी के बीच में आएगा, जब आप इसमें फ्रेश एंट्री कर सकते हो, क्योंकि अस्सी से पिचासी के बीच में एक सपोर्ट देखने को मिल रहा है, वहाँ से शेयर रिबाउंड हो सकता है। बट अभी के लिए आपको इसे अवॉइड करना है। अगर आपके पास है तो होल्ड रखिए, होल्ड रखना चाहते हैं, बट इसमें गिरावट होगी और ये शेयर अभी 92 को ब्रेक करने को तैयार है, यहाँ से गिरावट का डाउन ट्रेंड और देखने को मिलेगा। आई होप ये वीडियो आपकी यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.